हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Manjil Tak पर। फ्रेंड्स, लास्ट क्लास में हम लोगों ने देखा था कि अनुपात और समानुपात के क्वेश्चंस को डिविजिबिलिटी रूल से विद इन सेकंडों में कैसे सॉल्व करते हैं। आज की क्लास में हम अनुपात और समानुपात के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस देखने वाले हैं जो कि अक्सर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। फ्रेंड्स, इससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। लास्ट क्लास में हम लोगों ने अनुपात और समानुपात के टोटल 33 क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं। आज की क्लास में आइए उससे आगे देखते हैं। क्वेश्चन है, दो बराबर क्षमताओं वाले बर्तन पानी और दूध के मिश्रण से भरे हुए हैं, जिनका अनुपात क्रमशः तीन अनुपात चार और पाँच अनुपात तीन है। यदि दोनों मिश्रण एक तीसरे बर्तन में मिलाए जाएं तो नए मिश्रण में पानी और दूध का अनुपात क्या होगा। मान लीजिए दो बर्तन ए और बी है, इनमें पानी और दूध का अनुपात तीन अनुपात चार और पाँच अनुपात तीन है। अब यहाँ पे अगर क्षमता की बात करें तो इसकी क्षमता सेवन होगी, इसकी क्षमता एट होगी। क्वेश्चन में बोला है बराबर क्षमताओं वाले बर्तन हैं, तो क्षमता को बराबर करने के लिए यहाँ पे एट का मल्टीप्लाई और यहाँ पे सेवन का मल्टीप्लाई करना होगा। एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, एट फोर जा थर्टी टू, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। इन दोनों को जब नए बर्तन में मिलाया जाएगा तो इनका अनुपात क्या होगा, ऐड हो जाएगा। ऐड होने पर 53 और 59। तो जब दोनों मिश्रण को किसी बड़े बर्तन में मिलाया जाएगा तो उसमें जो पानी और दूध का अनुपात होगा वो होगा 59 ratio 53। Option number D इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि SSC CGL tier 2 में पूछा गया था। क्वेश्चन है, दो बर्तन समान धारता के हैं, यदि दूध व पानी का अनुपात पहले और दूसरे बर्तन में क्रमशः तीन अनुपाते एक और पाँच अनुपाते दो है और उन्हें मिलाने पर प्राप्त मिश्रण में दूध व पानी का अनुपात ज्ञात कीजिए। अब देखिएगा इसका क्षमता 4 होगा, इसकी जो क्षमता होगी इस बर्तन की वो 7 होगी।
क्वेश्चन में दोनों बर्तन की जो क्षमता है वो समान है, तो समान करने के लिए यहाँ पे सेवन का मल्टीप्लाई, यहाँ पर फोर का मल्टीप्लाई करना होगा। तो मिल्क और वाटर का जो Ratio होगा सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन वन जा सेवन, फोर फाइव जा ट्वेंटी, फोर टू जा एट। अब इन दोनों बर्तन के मिश्रण को एक नए बर्तन में मिलाया जाएगा तो उसमें जो दूध और पानी का अनुपात होगा वो हो जाएगा forty one ratio fifteen, forty one ratio fifteen. इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। फ्रेंड्स, आज की क्लास बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है, प्लीज़ क्लास को लास्ट तक देखना, स्किप बिल्कुल भी मत करना। क्वेश्चन है, दो समान धारिता के गिलास शराब व पानी से क्रमशः दो अनुपाते एक और तीन अनुपाते दो के अनुपात में भरे हुए हैं। यदि दोनों को मिलाया जाता है तो नए मिश्रण में शराब व पानी का अनुपात ज्ञात कीजिए। मान लीजिए एक गिलास है और एक गिलास ये है, इसमें एल्कोहल और वाटर का अनुपात दो अनुपाते एक और तीन अनुपाते दो है। यहाँ पे समान धारिता बोला है, तो यहाँ पे अगर क्षमता हम इसकी निकालेंगे तो थ्री होगा, अगर सेकंड गिलास की क्षमता निकालेंगे तो फाइव होगा। क्षमता समान है तो क्षमता को समान करने के लिए यहाँ पे फाइव का मल्टीप्लाई, यहाँ पे थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक। तो नया Ratio क्या होगा एल्कोहल और वाटर का, फाइव टू जा टेन, फाइव वन जा फाइव, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स। अब इसको इन दोनों गिलासों के शराब और पानी के मिश्रण को एक नए बर्तन में मिलाया जाता है, तो वहाँ पे जो Ratio होगा एल्कोहल और वाटर का वो होगा nineteen ratio eleven, nineteen ratio eleven, option number D. एक क्वेश्चन SSC, CAPF, SI और CISF SI में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन बर्तनों में एसिड और पानी का अनुपात, तीन बर्तन हैं, मान लीजिए फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, इनमें एसिड और पानी का अनुपात क्रमशः दो अनुपाते एक, तीन अनुपाते दो, पाँच अनुपाते तीन है। मिश्रण में तीनों मिश्रण को समान मात्रा में मिलाया जाता है।
तो नए मिश्रण में एसिड व पानी का अनुपात ज्ञात कीजिए। समान मात्रा में मिलाया जाता है तो यहाँ पे देखिएगा थ्री है, यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे एट है। तो समान बनाने के लिए यहाँ पे फाइव और एट का मल्टीप्लाई मीन्स फोर्टी का मल्टीप्लाई करना होगा। यहाँ पे थ्री इंटू एट का मल्टीप्लाई और यहाँ पे थ्री इंटू फाइव का मल्टीप्लाई करना होगा। तो जो नया Ratio बनेगा एसिड और वाटर का क्या होगा, यहाँ पे चालीस का मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ पे ट्वेंटी फोर का और यहाँ पे फिफ्टीन का। तो चालीस दूना अस्सी, चालीस एक कम चालीस, चौबीस तिया बहत्तर, चौबीस दूना अड़तालीस, पंद्रह पचे पचहत्तर, पंद्रह तिया पैंतालीस। ठीक, इन तीनों को एक नए बर्तन में मिलाया जाता है तो Ratio क्या होगा, इसको ऐड कर देंगे। आठ पाँच तेरह, एक सौ तैंतीस और यहाँ पे पाँच दो सात, सात सात चौदह, चौदह आठ बाईस, दो सौ सत्ताईस, दो सौ सत्ताईस Ratio एक सौ तैंतीस, दो सौ सत्ताईस अनुपात एक सौ तैंतीस इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, जो कि है ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखते हैं next question, question number thirty eight. दो बर्तनों ए और बी में दूध और पानी का अनुपात चार अनुपाते पाँच, पाँच अनुपाते एक है, तो दोनों बर्तनों को किस अनुपात में मिलाया जाए कि दूध और पानी का अनुपात पाँच अनुपाते चार प्राप्त हो। क्या करेंगे इसके लिए, मान लीजिए बर्तन ए है, ये बर्तन बी है, हम इसमें या तो पानी को लेके चलेंगे या तो सिर्फ दूध को लेके चलेंगे। तो हम यहाँ पे दूध को लेके चल रहे हैं। देखिएगा फर्स्ट बर्तन में, बर्तन ए में जो दूध का अनुपात और पानी का अनुपात है वो है चार अनुपाते पाँच, चार अनुपाते पाँच। अगर हम यहाँ पे बोले दूध कितना है तो बोलेंगे चार बट्टे नौ, टोटल नौ है, उसमें से चार दूध है और चार भाग दूध है, पाँच भाग पानी है। और बी में कितना दूध होगा, पाँच बटे छः भाग। अब जब मिश्रण को मिलाएंगे तो मिलाने पर जो मिश्रण प्राप्त हुआ उसमें दूध क्या होगा, पाँच बटे नौ। अब यहाँ पे हम एलिगेशन लगा देंगे, इसमें से इसको माइनस करेंगे तो क्या आएगा, वन बाई नाइन। अब इसमें से इसको माइनस करेंगे तो क्या आएगा, देखिएगा छः पंचे तीस, नौ पचे पैंतालीस, पैंतालीस और तीस का डिफरेंस फिफ्टीन और नौ छक चौवन, फिफ्टीन बटे चौवन इतना आ गया।
अब यहाँ से इसको कैंसिल करेंगे, नौ एक कम नौ छः चौवन, पंद्रह बटे छः ratio वन बाई वन, या बोलेंगे पंद्रह ratio सिक्स। इसको और सिंपल करेंगे तो तीन पचे पंद्रह, तीन दूना छः। मेरा जो आंसर आएगा दूध और पानी का ratio पाँच ratio दो, पाँच अनुपात दो। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, एक गिलास में दूध और पानी को तीन अनुपात पाँच के अनुपात में मिलाया जाता है। एक दूसरे गिलास में दूध और पानी को छः अनुपात एक के अनुपात में मिलाया जाता है। तो इन दोनों गिलासों के मिश्रण को किस अनुपात में मिलाया जाए कि नए मिश्रण में दूध व पानी एक अनुपात एक के अनुपात में हो जाए। मान लीजिए ये फर्स्ट गिलास है, ये सेकंड गिलास है। हम यहाँ पे सिर्फ दूध को लेके चल रहे हैं। फर्स्ट गिलास में अगर हम दूध का भाग पूछें तो क्या होगा, थ्री बाई एट भाग दूध होगा। दूसरे गिलास में सिक्स बाई सेवन भाग दूध होगा। जब इन दोनों को मिलाया जाएगा तो जो मिश्रण होगा उसमें वन बाई टू भाग दूध होगा। ठीक, अब यहाँ पे हम एलिगेशन लगाते हैं, इसमें से इसको हम माइनस करेंगे तो क्या आएगा, इसका डिफरेंस क्या आएगा, टू बाई सिक्सटीन या वन बाई एट। और यहाँ से इसका डिफरेंस करेंगे, दो छंग बारह, सात कम सात, बारह और सात का डिफरेंस पाँच बटे सात दूना चौदह, पाँच बटे चौदह। तो इनका Ratio आ गया five point fourteen ratio one by eight. इसको सॉल्व करेंगे, दो चौका आठ, दो सात चौदह, पाँच चौका बीस, बीस ratio सेवन। राइट आंसर है option number A. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी। दो मिश्र धातु कॉपर व टिन से बने हुए हैं, जिसमें कॉपर व टिन क्रमशः एक अनुपात तीन और दो अनुपात पाँच के अनुपात में है। दो मिश्र धातु है, मान लीजिए एक मिश्र धातु ए है, एक ए है। हम यहाँ पे कॉपर को लेके चल रहे हैं, ठीक, कॉपर को यहाँ पे कॉपर का भाग होगा वन बाई फोर और सेकंड में टू बाई सेवन। जब मिलाया जाता है तब टिन व कॉपर का अनुपात आठ अनुपात तीन हो जाता है। कॉपर का भाग कितना होगा यहाँ पे, three ratio eight, sorry three by eleven, three by eleven. यहाँ पे एलिगेशन लगाते हैं हम, ग्यारह चौका चौवालीस हो जाएगा, और यहाँ पे चार तिया बारह, ग्यारह एक कम ग्यारह, एक बटे चौवालीस। और इधर जब डिफरेंस निकालेंगे तो क्या होगा, ग्यारह दूना बाईस, सात त्रिक इक्कीस, एक बटे सतहत्तर, एक बटे सतहत्तर Ratio एक बटे चौवालीस। इसको सॉल्व करेंगे, ग्यारह चौका चौवालीस, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, तो फोर Ratio सेवन। ये किसका अनुपात आएगा, ये आएगा कॉपर और टिन का, कॉपर और टिन का, four ratio seven. Option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, बिकॉज इस टाइप के क्वेश्चन हम पिछले वीडियो में भी करा चुके हैं और एग्जाम्स में अधिकतर पूछे जाते हैं। इस टाइप का क्वेश्चन सीजीएल मेंस भी पूछा गया है, SSC CHSL में भी पूछा गया है। हर एग्जाम्स में अधिकतर इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन है, लड़के और लड़कियों का अनुपात पाँच अनुपात तीन है। पचास लड़के स्कूल छोड़ दें और पचास और लड़कियां दाखिला ले लें तो अनुपात नौ अनुपात सात हो जाता है। तो लड़कों की संख्या ज्ञात कीजिए। यहाँ पे बोला पचास लड़के स्कूल छोड़ दें, इसका मतलब यहाँ पे माइनस फिफ्टी, और पचास लड़कियाँ दाखिला ले लें, इसका मतलब यहाँ पे प्लस फिफ्टी। अब देखिए क्रॉस प्रोडक्ट कर देते हैं यहाँ पे, सात पच्चे पैंतीस, नौ त्रिक सत्ताईस, डिफरेंस कितना आया एट। यहाँ पे पाँच नौ पैंतालीस, चार सौ पचास और सात पच्चे पैंतीस, चार सौ पचास माइनस सात पच्चे पैंतीस माइनस तीन सौ पचास, इसको ऐड करेंगे तो कितना होगा आठ सौ। आठ का मान आठ सौ, एक का मान सौ हो जाएगा। तो यहाँ पे बॉयज का मान पूछा है, लड़कों का मान पूछा है जो कि फाइव है, फाइव का मान मेरा आ जाएगा पाँच सौ। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी पाँच सौ, लड़कों की संख्या पाँच सौ होगी। नेक्स्ट देख क्वेश्चन है, किसी रेजिमेंट में युद्ध से पहले अफसरों का जवानों का अनुपात तीन अनुपात इकतीस था। युद्ध में छः अफसर और बाईस जवान मारे गए हैं, तो यह अनुपात एक अनुपात तेरह हो गया। युद्ध से पहले रेजिमेंट में अफसरों की संख्या क्या थी? यहाँ पे देखिएगा अफसरों और जवानों का जो अनुपात है वो तीन अनुपात इकतीस है युद्ध से पहले, ठीक। तो अगर हम यहाँ पे डिविजिबिलिटी रूल लगाते हैं मेरा आंसर आ जाएगा। कैसे? यहाँ पे अफसरों की संख्या पूछा है और यहाँ पे अफसर क्या है, थ्री है, ठीक। तो ऐसा ऑप्शन मेरा आंसर होगा जो थ्री से डिविजिबल होगा।
क्या ये थ्री से डिविजिबल है? नहीं। ए ये भी नहीं। ऑप्शन नंबर सी, हाँ ऑप्शन नंबर सी है। ऑप्शन नंबर डी थ्री से डिविजिबल नहीं है। तो मेरा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आइए इसको सॉल्व करते हैं, देखते हैं। युद्ध में छः अफसर और बाईस जवान मारे गए तो यह अनुपात एक अनुपात तेरह हो गया। कितने अफसर मारे गए? छः। जवान कितने? बाईस। यहाँ पे भी अब क्रॉस प्रोडक्ट हम यूज करते हैं। तेरह एक कम तेरह, इकतीस, सॉरी तेरह तिया उनतालीस, इकतीस एक कम इकतीस, इकतीस और उनतालीस का जो डिफरेंस होगा क्या होगा? आठ। आठ का मान क्या होगा? तेरह छंग अठहत्तर, बाईस एक कम बाईस, अठहत्तर माइनस बाईस, आठ का मान क्या आ जाएगा? फिफ्टी सिक्स। एक का मान कितना आएगा? सेवन। अब यहाँ पे अफसरों की संख्या पूछा है, अफसर यहाँ पे कितना है? थ्री, तो एक का मान सेवन, तो थ्री का मान ट्वेंटी वन। मेरा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। यदि एक जार में दो द्रव ए और बी चार अनुपात एक के अनुपात में है, यदि दस लीटर मिश्रण निकालकर दस लीटर द्रव बी डाला जाता है, द्रव ए और द्रव बी चार अनुपात एक के अनुपात में है, इसमें से दस लीटर निकाल लिया गया, ठीक, तो जो बचा होगा उसमें भी तो चार अनुपात एक के अनुपात में ही द्रव होंगे। ठीक, आगे बोल रहा है दस लीटर द्रव बी डाला जाता है, दस लीटर द्रव बी डाला जाता है, तो अनुपात क्या हो जाएगा? दो अनुपात तीन हो जाता है। देखिएगा यहाँ पे चेंजेज सिर्फ बी में हो रहा है, ना कि ए में। ठीक, तो ए को बराबर करने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे टू का मल्टीप्लाई करना होगा, तो नया Ratio हो जाएगा दो दूना चार, तीन दूना छः। ठीक, अब यहाँ पे देखिएगा कितने का गैप हो रहा है, फाइव का, मतलब फाइव इंक्रीज हो रहा है। और यहाँ पे हम अगर देखें तो द्रव दस लीटर मिलाया गया था, तो जो पाँच का मान है वो दस लीटर के बराबर है। तो शुरुआत में एक ही मात्रा ज्ञात कीजिए, तो चार का मान हमको निकालना है। एक का मान क्या हो जाएगा? दो लीटर, चार का मान हो जाएगा आठ लीटर। आठ लीटर मेरा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन।
यदि दो संख्याएं तीन अनुपात चार के अनुपात में हैं, यदि प्रत्येक संख्या में छः जोड़ा जाता है तो संख्याएं चार अनुपात पाँच के अनुपात में हो जाती हैं, तो संख्याओं का अंतर निकालना है। अगर हम यहाँ पे देखें संख्याओं का अंतर कितना है, कितना है एक, तो मुझे एक की वैल्यू प्राप्त करनी होगी। आप ध्यान से देखिएगा, इनके बीच डिफरेंस जब छः लीटर यहाँ पे ऐड किया गया, छः लीटर यहाँ पे ऐड किया गया, तो यहाँ से अगर हम देखेंगे एक की वृद्धि यहाँ पे भी हुई, एक की वृद्धि यहाँ पे भी हुई, तो एक का मान मेरा छः आ गया। यह मेरा आंसर हो जाएगा, option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है राम और रहीम की आयु का अनुपात दस साल पहले एक अनुपात तीन था। राम रहीम क्या था अनुपात? एक अनुपात तीन, और पाँच साल बाद दो अनुपात तीन हो जाता है। अब देखिएगा अगर यहाँ पे हम डिफरेंस देख रहे हैं तो यहाँ पे डिफरेंस क्या है दो का, और यहाँ पे डिफरेंस क्या है एक का। तो हम यहाँ पे एक का मल्टीप्लाई करेंगे टोटल और यहाँ पे दो का मल्टीप्लाई करेंगे, तो मेरा जो अनुपात बनेगा क्या होगा, एक अनुपात तीन, दो दूना चार, चार अनुपात छः। अब देखिए यहाँ पे डिफरेंस बराबर है और यहाँ पे भी डिफरेंस बराबर है, तो यहाँ से तीन का जो मान होगा वो टोटल कितना होगा, ये दस साल पहले का है और ये पाँच साल बाद का है, तो अगर टोटल डिफरेंस हम बोलेंगे तो क्या होगा, पंद्रह साल। क्या होगा, पंद्रह साल। तीन का मान, तीन का मान मेरा क्या है पंद्रह, थ्री का मान क्या है पंद्रह, ठीक। तो एक का मान क्या हो जाएगा पाँच साल। अब यहाँ से अगर राम और रहीम की वर्तमान आयु हमको निकालना है तो क्या करेंगे, दस साल पहले की आयु यहाँ पे दिया है एक अनुपात तीन, तो एक का मान पाँच हो गया और पंद्रह, इसका मतलब पाँच साल और पंद्रह साल दस साल पहले राम और रहीम की आयु थी। अब वर्तमान आयु निकालने के लिए दस ऐड कर देंगे, यहाँ पे पंद्रह हो जाएगा, यहाँ पे पच्चीस हो जाएगा। अब इनका जो अनुपात होगा वो होगा वर्तमान आयु का अनुपात, पाँच तिया पंद्रह, पाँच पच्चीस पच्चीस। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर। क्वेश्चन है दो संख्याएं तीन अनुपात पाँच के अनुपात में हैं, यदि प्रत्येक में से नौ घटाया जाए।
तो नया अनुपात बारह अनुपात तेईस हो जाता है। तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। ध्यान से देखिएगा, इसको डिविजिबिलिटी रूल से थोड़ा सा देखते हैं। संख्याएं किस अनुपात में है? तीन अनुपात पाँच के अनुपात में। तो हम ऑप्शन से देखें कौन सा ऑप्शन तीन अनुपात पाँच के अनुपात में है। ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। ऑप्शन नंबर सी तीन अनुपात पाँच के अनुपात में है। तो मेरा आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी। आइए देखते हैं इसको सॉल्व करके। आप देखिएगा यहाँ पे समान संख्या घटाई जा रही है नाइन। तो क्या करेंगे, इसको हम समान बनाएंगे। यहाँ पे दो का डिफरेंस है, यहाँ पे इलेवन का डिफरेंस है, तो हमको इस पूरे में इलेवन का मल्टीप्लाई करना है और इस पूरे में टू का मल्टीप्लाई करना है। तो जो नया Ratio आएगा वो क्या आएगा, थर्टी थ्री Ratio फिफ्टी फाइव और यहाँ पे चौबीस Ratio फोर्टी सिक्स। अब यहाँ पे अगर हम देखेंगे डिफरेंस कितने का है, नाइन का। तो नाइन का जो मान है वो मेरा नाइन दिया है, एक का मान क्या होगा, एक। तो यहाँ पे संख्याएं क्या हो जाएंगी, तैंतीस और पचपन। एक का मल्टीप्लाई करेंगे तो तैंतीस और पचपन, मेरा आंसर हो जाएगा तैंतीस और पचपन, option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि SSC CHSL में पूछा गया था। एक मिश्रण में एल्कोहल और पानी का एल्कोहल और पानी का अनुपात चार अनुपात तीन है। यदि मिश्रण में पाँच लीटर पानी मिलाया जाता है तो मिश्रण का अनुपात चार अनुपात पाँच हो जाता है। तो मिश्रण में एल्कोहल और पानी का अनुपात चार अनुपात पाँच हो जाता है। तो शुरुआती मिश्रण में एल्कोहल की मात्रा ज्ञात कीजिए। अब देखिएगा यहाँ पे पानी मिलाया जा रहा है, ठीक, तो इसका मतलब एल्कोहल में कोई चेंजेस नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे भी चार है, यहाँ पे भी चार है, कोई चेंजेस नहीं है, ठीक। तो यहाँ पे अगर हम बोलें तो दो का जो मान है वो कितना है, पाँच। दो का मान क्या है, पाँच लीटर। एक का मान क्या हो जाएगा, ढाई लीटर। तो शुरुआती मिश्रण में एल्कोहल की मात्रा पूछा है, इसका मतलब चार का मान पूछा है, चार का मान क्या आ जाएगा, दस। दस लीटर मेरा आंसर हो जाएगा, जो कि है ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
यदि दो संख्याएं दो अनुपात तीन के अनुपात में हैं और जब दोनों संख्याओं में एट जोड़ा जाता है तो ए अनुपात तीन अनुपात चार हो जाता है, तो दोनों संख्याओं का योगफल ज्ञात कीजिए। योगफल बोले तो पाँच। अब देखिएगा यहाँ पे जो डिफरेंस है एक का है, यहाँ पे भी डिफरेंस एक का है, तो डिफरेंस सेम है, तो एक का मान जो आया वो आठ आया। दोनों संख्याओं का योगफल पूछा है तो हमें पाँच का मान क्या हो जाएगा, फोर्टी। मेरा आंसर होगा option number D, SSC CGL में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात पाँच अनुपात एक है। पाँच लीटर पानी मिलाने पर जो अनुपात है वो पाँच अनुपात दो हो जाता है, तो मिश्रण में दूध की मात्रा कितनी है? ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे पानी मिलाया जा रहा है तो पानी में चेंजेज हो रहा है, जबकि दूध में कोई चेंज नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे देखिएगा दूध पाँच है, दूध पाँच है, जो कि सेम है, बराबर है, तो यहाँ पे हमें मल्टीप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं। अब यहाँ पे डिफरेंस कितने का है, एक का है, तो जब एक बढ़ा तो एक जो है पाँच लीटर पानी के बराबर है। ठीक, मिश्रण में दूध की मात्रा ज्ञात करनी है हमको, जो कि पाँच है, तो पाँच का मान कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव लीटर। मेरा आंसर होगा option number B. Next question देखते हैं। सोनाली और मोनाली की वर्तमान आयु पाँच अनुपात तीन है। अब से पाँच वर्ष बाद उनकी आयु दस अनुपात सात हो जाएगी, तो मोनाली की वर्तमान आयु क्या है? ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे अगर हम डिफरेंस की बात करें तो यहाँ पे दो का डिफरेंस है और यहाँ पे थ्री का डिफरेंस है, तो इसका मतलब यहाँ पे हमको थ्री का मल्टीप्लाई करना होगा, यहाँ पे टू का। जब करेंगे तो नया मेरा जो Ratio होगा वो क्या होगा, पंद्रह Ratio नौ, बीस Ratio चौदह। अब यहाँ पे अगर डिफरेंस देख रहे हैं तो फाइव का डिफरेंस, फाइव का डिफरेंस सेम है, तो पाँच का जो मान है वो पाँच साल के बराबर है। तो मोनाली की वर्तमान आयु पूछी है, अगर हम यहाँ पे बोले एक का क्या होगा, एक साल होगा। मोनाली की वर्तमान आयु क्या है यहाँ पे, नाइन, तो नाइन मेरा राइट आंसर हो जाएगा। ये जो वैल्यू है यहाँ पे रखेंगे ना कि यहाँ पे, ठीक, यहाँ पे रखेंगे तो मेरा गलत आंसर आएगा, रखना यहाँ पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
दो संख्याएं तीन अनुपात पाँच के अनुपात में हैं, उन दोनों संख्याओं में छः जोड़ दिया जाता है तो अनुपात दो अनुपात तीन हो जाता है, तो वे संख्याएं ज्ञात कीजिए। अब देखिएगा यहाँ पे सिक्स जोड़ा जा रहा है, समान अंक है, ठीक। यहाँ पे डिफरेंस देख रहे हैं, दो का डिफरेंस है, यहाँ पे एक का डिफरेंस है, तो हमको क्या करना है, यहाँ पे एक का मल्टीप्लाई, यहाँ पे दो का मल्टीप्लाई करने पर जो नया Ratio बनेगा होगा थ्री Ratio फाइव और यहाँ पे फोर Ratio सिक्स। अब देखिएगा डिफरेंस एक का, डिफरेंस एक का, ठीक, और एक का मान जो दिया गया है वो क्या है, सिक्स। वे संख्याएं क्या हैं, थ्री Ratio फाइव के Ratio में है, तो छः त्रिक अट्ठारह, छः पंचे तीस, अट्ठारह और तीस, वो संख्याएं होंगी अट्ठारह और तीस। ऑप्शन नंबर डी मेरा राइट आंसर हो जाएगा। SSC CGL pre exam 2016 में क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक कॉलेज यूनियन में विद्यार्थियों की टोटल संख्या कितनी है, अड़तालीस। लड़कों और लड़कियों की संख्या का अनुपात पाँच अनुपात तीन है। इस यूनियन में कितनी लड़कियां और जोड़ी जाएं कि लड़के और लड़कियों का अनुपात छः अनुपात पाँच हो जाए। बाबू लड़कियां जोड़ने की बात कर रहा है, ठीक, तो लड़कों में कोई चेंज नहीं है, बट यहाँ पे हमें चेंज दिख रहा है, यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे सिक्स है, तो इसको सेम बनाना होगा, लड़कों की संख्या को समान बनाना होगा। तो क्या होगा, यहाँ पे सिक्स का मल्टीप्लाई, यहाँ पे फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे, तो छः पंचे तीस, छः त्रिक अठारह, पाँच छः तीस, पाँच पच्चे पच्चीस। अब तीस अनुपात अट्ठारह, तीस अनुपात पच्चीस बॉय और गर्ल का अनुपात हो गया, ठीक। टोटल जो संख्या है वो अड़तालीस है, और यहाँ पे अगर देखेंगे तीस दस चालीस अड़तालीस, यहाँ पे भी अड़तालीस, अड़तालीस का मान अड़तालीस है, इसका मतलब एक का मान एक। और यहाँ पे देखेंगे इंक्रीज कितना हो रहा है लड़कियों में, सेवन, तो सेवन का सेवन ही होगा। मेरा आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बर्तन में दूध और पानी का अनुपात सात अनुपात छः है, यदि 260 लीटर मिश्रण को 22 लीटर पानी से बदल दिया जाता है तो मिश्रण का अनुपात चार अनुपात पाँच हो जाता है। तो शुरू में मिश्रण की मात्रा ज्ञात कीजिए। ध्यान से देखिएगा, मिल्क और वाटर का जो Ratio है वो सेवन Ratio सिक्स है। जब इसमें से 260 लीटर मिश्रण निकाल लिया जाता है तो जो शेष बचेगा उसमें भी तो मिल्क और वाटर का Ratio सेवन Ratio सिक्स ही होगा। अब 22 लीटर पानी से बदल दिया जाता है तो यहाँ पे 22 लीटर पानी ऐड कर दिया जाता है, तो जो Ratio बनता है वो होता है फोर Ratio फाइव। यहाँ पे पानी में चेंजेज हो रहा है ना कि मिल्क में, तो मिल्क की मात्रा को हमको क्या करना है, सेम बनाना है। सेम बनाने के लिए यहाँ पे फोर का मल्टीप्लाई और यहाँ पे सेवन का मल्टीप्लाई करेंगे तो न्यू Ratio मेरा क्या बनेगा, अट्ठाईस Ratio चौबीस, अट्ठाईस Ratio पैंतीस। अब यहाँ का जो डिफरेंस है कितना है, ग्यारह, और ग्यारह का मान मेरा क्या है, बाईस लीटर के बराबर, तो एक का मान मेरा दो लीटर के बराबर होगा। तो अगर अब हम यहाँ पे मिश्रण देखें, रिमेनिंग मिश्रण जो मेरा बचेगा वो कितना है यहाँ पे फिफ्टी टू, फिफ्टी टू का मान क्या हो जाएगा एक सौ चार। इसका मतलब क्या हुआ कि जब दो सौ साठ लीटर मिश्रण निकाल लिया गया उसके बाद मेरा एक सौ चार लीटर मिश्रण बचा। तो टोटल मिश्रण की मात्रा पूछा है तो दो सौ साठ और एक सौ चार को ऐड कर देंगे, मेरा आंसर आ जाएगा तीन सौ चौंसठ लीटर, जो कि मेरा राइट आंसर है option number A. Thank you friends, आज के लिए बस इतना ही। Bye, take care.